हेलो एवरीवन, तो आज हम लेके आए हैं अपना अगला टॉपिक दैट इज एक्सरसाइज 1.2। अभी तक हमने किया है एक्सरसाइज 1.1 की इंट्रोडक्शन, एक्सरसाइज 1.1 और एक्सरसाइज 1.2 की इंट्रोडक्शन। सिर्फ तीन वीडियोस बनी हैं। अगर आप चैप्टर स्टार्टिंग से देखना चाहते हैं तो do follow up the three video, आपको ऊपर आई आइकन पे लिंक मिल जाएगा। अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। आपका सब्सक्राइब एक मोटिवेशन का काम करता है, जिससे मुझे और वीडियोस बनाने की मोटिवेशन मिलती है। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं एक्सरसाइज 1.2। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है, which of the following are the example of null set. Null set हमने इंट्रोडक्शन में पढ़ा था, null set, void set, empty set, तीनों सेम ही चीज़ होती हैं, मतलब कि सेट का खाली होना। अब एक चीज़ ये भी ध्यान रखनी है, जब फाइनाइट और इनफाइनाइट किए थे, फाइनाइट सेट और एम्प्टी सेट, मतलब कि एम्प्टी सेट भी एक फाइनाइट सेट की कैटेगरी में ही आता है। तो हमारे पास पहला है set of odd number divisible by two. अब सारे ऑड नंबर्स जो हैं, कोई भी ऑड नंबर ले लीजिए, कोई भी टू से डिवाइड नहीं होता है। तो इस सेट में कौन सा एलिमेंट आएगा? कोई एलिमेंट नहीं आएगा, इसको हम लिख देंगे फाइव। फाइव मतलब कि खाली। Set of even prime numbers, अब जितने भी प्राइम नंबर्स हैं अगर उनकी बात किया जाए तो टू एक अकेला प्राइम नंबर ऐसा है जो इवन है। Two is the one and only even prime number. तो इसमें ये खाली तो नहीं है, तो इस सेट में एक एलिमेंट तो आ ही जाता है टू, तो ये not a null set. X is a natural number, x less than five और ग्रेटर देन सेवन। ऑब्वियसली एक्स एक ऐसा एलिमेंट हम देख रहे हैं जो फाइव से छोटा हो और सेवन से बड़ा हो, तो ऐसा तो कोई एलिमेंट नहीं आएगा, तो इसका आंसर भी हमारे पास फाइव ही है। Y is a common point to any two parallel lines. Y दो पैरेलल लाइंस का कोई कॉमन पॉइंट है। तो पैरेलल लाइंस कौन सी होती हैं? पैरेलल लाइन की तो डेफिनेशन ये है कि एक तो उनका हर पॉइंट पे डिस्टेंस बराबर है और इनमें कोई कॉमन पॉइंट ना हो, तो इसमें भी हमारे पास फाइव, इसको फाइव बोला जाता है। तो ये हो गया है हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अब हम आ गए हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। सेकंड क्वेश्चन है हमारे पास, which of the following are finite and infinite. Finite और इनफाइनाइट का ध्यान रखते टाइम एक चीज़ का ध्यान रखना है कि फाइनाइट में एम्प्टी भी आ जाता है और फाइनाइट में हर कोई भी नंबर जितना मर्जी बड़ा हो, अगर वो काउंटेबल है तो फाइनाइट में आ जाएगा। मतलब कि ऐसा नहीं है कि मैं एक लाख करोड़ की बात करूं, अगर वो काउंटेबल है, मान लीजिए अगर मैं किसी एरिया में रहने वाले लोगों की बात करूं या पॉपुलेशन ऑफ इंडिया की बात करूं, चाहे जितनी मर्जी ज़्यादा हो लेकिन काउंटेबल तो है, वो फाइनाइट में ही आएंगे। जो चीज़ काउंटेबल ही नहीं है, जिसको हम काउंट नहीं कर सकते या उसका एंड पॉइंट ही नहीं है, वही चीज़ें सिर्फ इनफाइनाइट में आएंगी। तो ये दो बेसिक चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। हाँ, अगर सेट खाली है तब भी फाइनाइट में आएगा। तो हमारे पास पहला आ जाता है set of month of the year. Year के मंथ काउंटेबल हैं जनवरी से लेके हमारे पास दिसंबर तक, तो that's it is finite set. Okay, 1 2 3 so on up to, अब आगे की लिमिट है ही नहीं। ये सेट ऑफ नेचुरल नंबर है जिसको उन्होंने रोस्टर फॉर्म में लिखा हुआ है, तो ये अनकाउंटेबल है, तो दैट इज इनफाइनाइट सेट। इसको काउंट नहीं कर सकते, हमें पता ही नहीं है इसका अपर बाउंड कहाँ पे है या अपर लिमिट क्या है। अब ये भी एक सेट ऑफ नेचुरल नंबर है लेस देन और इक्वल टू 100, तो ये काउंटेबल है तो फाइनाइट आ जाएगा। Set of positive integers greater than 100, 100 से ऊपर कितने पॉजिटिव इंटीजर्स हैं, अब ये काउंटेबल नहीं है, बहुत सारे हो सकते हैं इंटीजर्स, तो ये हमारे पास इनफाइनाइट आ जाएगा। This set of prime numbers less than 99, ये हमारे पास फाइनाइट की कैटेगरी में आ जाता है। जो चीज़ें काउंट करने लायक हैं वो फाइनाइट में आ जाती हैं। इसकी एक एग्जांपल हमारे पास क्वेश्चन नंबर थर्ड में भी आती है, तो उसको करके आपको ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो चलिए थर्ड क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो ये है हमारे पास question number third. Question number third state whether the each of the following set is finite और इनफाइनाइट। तो चलिए और थोड़ी सी एग्जांपल है। This set of lines which are parallel to X axis. तो ये हमारे पास एक्स एक्सिस होती है, इसके पैरेलल कितनी लाइंस बना सकते हैं? बहुत सारी, बारीक बारीक जितनी मर्जी बारीक बनाते रहो, बहुत सारी इनफाइनाइट आ जाएंगे। तो ये हमारे पास इनफाइनाइट सेट है। Letters in English alphabet count किए जा सकते हैं ए से जेड तक, तो ये भी हमारे पास फाइनाइट सेट है। Set of numbers which are multiple of 5, और 5 के मल्टीपल्स हम काउंट नहीं कर सकते, ज़्यादा से ज़्यादा कहाँ तक काउंट कर लेंगे उसको, जितना मर्जी हायर नंबर देखिए आप उससे भी मल्टीप्लाई कर दीजिए। आप जितना हायर नंबर सोचिए उसको 5 से मल्टीप्लाई कर दीजिए और एक हायर नंबर आ जाएगा उसको 5 से कर दीजिए। तो ये हमारे पास अनकाउंटेबल है, तो ये हमारे पास इनफाइनाइट में आ जाएगा।
हायर स्टडीज में जाके इनफाइनाइट, काउंटेबल, अनकाउंटेबल, फाइनाइट, इनकी डेफिनेशंस अलग-अलग हो जाती हैं। The set of animals living on earth. अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा सोचने वाला है, ज़्यादातर गलतियाँ बच्चों से इस टाइप के क्वेश्चन में। Set of animals living on earth. अब सेट ऑफ एनिमल्स, ये मैंने एक एग्जांपल बताई थी पॉपुलेशन ऑफ ए कंट्री वाली। अब कंट्री में पॉपुलेशन जितनी मर्जी ज़्यादा हो, गिनी तो जा सकती है, काउंटेबल होती है। ऐसे ही अगर एनिमल्स की बात करें कि अर्थ पे रहने वाले एनिमल्स कितने हैं, अगर सोचा जाए तो बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है, लेकिन काउंट किए जा सकते हैं। काउंट करने में टाइम लग सकता है, रीजन बाय रीजन काउंट किया जा सकता है, तो काउंट हो भी सकते हैं, लेकिन इनफाइनाइट नहीं है। तो ये हमारे पास फाइनाइट में आ रहा है। यहीं पे बात आती है काउंटेबल और इनफाइनाइट की, कि ये गिने जा सकते हैं। The set of circles passing through origin, origin से पास होने वाले सर्कल, ये मैं पॉइंट रख देता हूँ ओरिजिन, एक सर्कल, दो सर्कल, तीन सर्कल, चार सर्कल, कितने भी सर्कल बना लो, काउंट ही नहीं किए जा सकते, तो दैट इज इनफाइनाइट। तो ये हमारे पास कुछ एग्जाम्पल्स थी थर्ड क्वेश्चन की। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ। होपफुली कि आपको समझ आ रहा हो। Next move to question number fourth. ये है हमारे पास question number fourth. Question number fourth में इक्वल Sets की बात की गई है कि कौन से सेट इक्वल होते हैं। तो इक्वल सेट की डेफिनेशन के अकॉर्डिंग दोनों सेट में एक तो एलिमेंट सेम नंबर में होने चाहिए और सारे एलिमेंट्स सेम होने चाहिए, ठीक है। नंबर भी सेम होना चाहिए, चार एक में तो दूसरे में भी चार हो और वो चारों सेम भी होने चाहिए। तो यहाँ पे ए बी सी डी, यहाँ पे भी ए बी सी डी, हाँ ऑर्डर आगे पीछे हो सकते हैं, ऑर्डर का कोई मैटर नहीं है इसमें। तो ए और बी में चार चार एलिमेंट ही हैं और चारों एलिमेंट सेम भी है, तो ए इक्वल्स टू बी। अब यहाँ पे देखिए फोर इसमें है, इसमें भी है, एट है इसमें, एट इसमें भी है, सिक्सटीन इसमें है, इसमें भी है, यहाँ पे ट्वेल्व है और यहाँ पे एटीन है। तो एलिमेंट्स डिफरेंट हो गए, तो A not equal to B आ गया। Two four six eight ten, x is a positive even integer and x is less than और इक्वल्स टू टेन। अब यहाँ पे अगर इसकी डेफिनेशन देखें, ये सारे पॉजिटिव इवन इंटीजर हैं और लेस देन और इक्वल टू टेन भी हैं, तो ए और बी सेम है क्योंकि बी के एलिमेंट ही लिखे हुए हैं। ये पॉजिटिव इवन इंटीजर्स मतलब कि एक तो पॉजिटिव नंबर्स और इवन नंबर टू फोर सिक्स एट टेन सारे इवन हैं, और लेस देन और इक्वल टू टेन का मतलब दस से दस के बराबर हो और दस से कम हो, तो ए इक्वल्स टू बी।
X is a multiple of 10 and 10, 15, 20, 25, 30. X is a multiple of 10. A में कैसे एलिमेंट आएंगे? 10, 20, 30, 40 and so on. और B में क्या एलिमेंट दिए हुए हैं? 10, 15। अब यहाँ पे 15 भी है, 25 भी है, ये तो मल्टीपल ऑफ 5 जा रहा है, वो भी ग्रेटर देन और इक्वल्स टू 10। तो ये हमारे पास यहाँ पे भी A not equals to B आ गया। बड़े सिंपल से क्वेश्चन है Set theory के। तो अब हमारे पास है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। तो ये है हमारे पास question number fifth, are the following pair of set equal, give reason. हमने बताना है कि क्या ये इक्वल है और साथ में रीजन बताना है। तो इस तरह, जो ये हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन नॉर्मली आते हैं एग्जाम में, सिंपल सिंपल से नहीं पूछे जाते हैं। तो हमें पहले इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करना पड़ेगा। X square plus five x plus six equals to zero. तो यहाँ पे क्या आ गया, मिडल टर्म सेपरेट करेंगे, three x plus two x plus six equals to zero, x, x plus three plus two x plus three equals to zero. अब आगे क्या है, क्या आ रहेगा यहाँ पे, x plus two x plus three equals to zero. अब इन दोनों का मतलब क्या है, एक्स प्लस टू और एक्स प्लस थ्री का, या तो एक्स प्लस टू ज़ीरो होगा और अगर ऐसा है तो एक्स माइनस टू के इक्वल है, या एक्स प्लस थ्री ज़ीरो होगा और अगर एक्स प्लस थ्री ज़ीरो है तो एक्स माइनस थ्री के इक्वल होगा। तो एक्स की दो वैल्यूज आ जाती हैं, या तो माइनस टू या माइनस थ्री। तो बी में हमारे पास कौन से एलिमेंट है, सेट बी में एलिमेंट है माइनस टू और माइनस थ्री, और ए में एलिमेंट है टू और थ्री। तो क्या ये दोनों इक्वल हुए? नहीं हुए। A is not equals to B. तो इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में जिसको थोड़ा सा सॉल्व करना पड़े। नेक्स्ट है letter in the word follow. A set में कैसे एलिमेंट आ रहेंगे, याद रखिए कि एलिमेंट रिपीट नहीं करते हैं। तो F O L W, F O L W, और बी में एलिमेंट वुल्फ के दिए हुए हैं, तो वुल्फ में भी हमारे पास डब्ल्यू ओ एल एफ, तो एफ दोनों में है, ओ भी है, एल भी है और डब्ल्यू भी है, तो ए इक्वल्स टू बी। तो इस तरीके से हम इसको सॉल्व करते हैं। तो फिफ्थ क्वेश्चन तक हो गया है, अब रह गया हमारे पास last question, that is question number sixth.
अब देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स बड़ा सिंपल सा है। हमने, हमारे पास ए से लेके एच तक Sets दिए हुए हैं और हमने ये बताना है कि इनमें से कौन से जो सेट है ये इक्वल है। ऑब्वियसली हमने ये देखना है कि नंबर ऑफ एलिमेंट्स सेम हो और एलिमेंट्स भी सेम हो। तो जल्दी से देखते हैं, हमारे पास एक तो जो दिखाई दे रहे हैं कि बी और डी ये इक्वल है, इसमें भी वन टू थ्री फोर है, इसमें भी वन टू थ्री है, तो बी इक्वल्स टू डी। उसके बाद जो एक नज़र आ रहा है इसको मैं सर्कल कर देता हूँ ई, और ये हमारे पास जी इक्वल है, दोनों में एलिमेंट सेम है ई और जी में, minus one one minus one one. उसके अलावा अगर देखा जाए यहाँ पे टू फोर एट ट्वेल्व है, यहाँ पे एट और ट्वेल्व तो है, फोर भी है, इसमें फोर्टीन और टू है, ये भी इक्वल नहीं है। ज़ीरो ए है, ज़ीरो वन है, ये भी इक्वल नहीं है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बी डी के इक्वल है, ई एफ के इक्वल है, बस दिस इज दी। और इसी के साथ हमारे पास एंड होता है एक्सरसाइज 1.2 का। अगली वीडियो होगी एक्सरसाइज 1.3 की इंट्रोडक्शन के ऊपर, और इंट्रोडक्शन पे हमारे पास टॉपिक हैं, इसके सबसेट्स हैं और सबसेट्स की प्रॉपर्टीज़ हैं, इंटरवल्स हैं, यूनिवर्सल सेट है, पावर सेट है, तो वो भी एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है। तो बने रहिए वीडियो के साथ। अगर चैनल पे नए हैं तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए। तो thanks for watching the video.